टेंपल शब्द का ओरिजिन लेटिन वर्ड टेंपलम से हुआ है जिसका मतलब होता है रिलीजियस और स्पिरिच्वल रिच्वल्स और एक्टिविटीज जैसे प्रेयर और सेक्रिफाइस के लिए रिजर्ड स्ट्रक्चर हम अकसर टेंपल में वर्शिप करते हैं पर बेरली उसके significance को जानते हैं अलागि किसी भी मंदर में प्राथना करने से पहले उसके पीछे का belief, tales, etc. को जानना उतना ही important है जितना दर्शन करना इससे worship और जादा meaningful हो जाती है भारत में majority, Hinduism या Hinduism से derived sections और beliefs पर faith रखते हैं यहां Hinduism, Buddhism, Jainism और Sikhism का उद्गम हुआ है आज का बदरीनात, East में जगननातपुरी, South में रामेश्वरम और West में दौरिका पर discussion है हम इन चारो धामों को एक एक करके discuss करेंगे और Hinduism में इनके uncomparable और inseparable importance को जानेंगे यह चार holy and honored shines Indian subcontinent के चार cardinal points पर located है जो माना जाता है कि Lord Vishnu द्वारा intimately पसंद किये जाते हैं ऐसा कहा और माना जाता है कि Lord Vishnu रामिश्वरम में स्नान करते हैं, पुरी में भोजन करते हैं, बदरीनात में meditate करते हैं और द्वारिका में अराम करते हैं, इसलिए इन जगों को चार धाम कहा जाता है, इन चारो धामों को शंकराचार जी ने 8 century में establish किया था, धाम का अर्थ है एक sacred place, च जगननात, majestic जगननात temple पुरी ओडिशा में located है, ये एक coastal town है जो हिंदू religion में एक pilgrimage site है, ये मंदिर Lord जगननात को समर्पित है, जो Vishnu के ही एक form है, traditional authorities के मताबिक strongly माना जाता है कि ये temple human civilization जितना ही पुराना है, Lord जगननात की history रिगवेत के era तक जाती है, इस temple में तीन भगव जगननात को आफर किये जाने वाले 56 भोग को महाप्रसाद नाम दिया गया है, ये भोग पहले Lord जगननात को दिया जाता है, जाता है फिर मा बिमला को, महाप्रसाद दो तरह के होते हैं, एक संकुडी महाप्रसाद और दूसरा सुखीला महाप्रसाद, ये मंदिर के ही किचन में तयार किया जाता है, दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि भोग बनाने के लिए 250 earthen ovens यानि भट्टी के साथ 32 rooms इस् जाता है, इस कारकरम के लिए एक बहुत मजबूत और विशाल काई रत तयार किया जाता है, इस चारियट का नाम नंदी घोश है, जिसके 18 wheels होते हैं और करीब 45.6 feet हाइट होती है, वही लौड बलराम का चारियट तला धोजा कहलाता है, जिसके 16 wheels होते हैं और हाइट 45 feet होती है, similarly Goddess Subhadra के चारियट का नाम देवा दलाना है जो 44.6 feet का होता है, इसके बाद अगला धाम है रामेश्वरम दोस्तों ये मंदिर mind-boggling architecture और spiritual significance के साथ इंडिया के southern state तमिल नाडू में located है, रामनात स्वामी के नाम से भी जाना जाने वाला ये मंदिर खास तोर पर लौड शिवा को dedicated है, मानिता के मुताबिक ये मंदिर लौड राम ने लंका पर आकरमन करने और राम सेतु के निर्मा माना जाता है, यदि आपको ancient architecture में दिल्चस्पी है, तो यहां आपको मंदिर की प्राशीन बनावट, pillar cravings और corridors देखने में आनंद महसूस होगा, यहां शिवलिंग लौड राम ने स्थापित किया था पर सदियों तक कई rulers ने यहां construction करवाए है, शिवलिंग के अलावा यहा 22 holy wells हैं, जिनें कुंड कहा जाता है, यह कुंड ऐसा माना जाता है कि पवित्र जल से भरे हैं, और मनुष्य यहां अपने पापों का प्राश्चित कर सकता है, यह एक तरह से materialistic जीवन से आए regrets, guilt, sins से मनुष्य को rescue कर सकने की शक्ती वाले कुंड है, यहां devotees, Lord Shiva और Lord राम की पूजा करने gather होते हैं, और sacred water में डुपकी लगाते हैं, महाश्य वरातर यहां बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है, पर Lord राम के शब्दों को respect देने के लिए आज भी Lord Shiva की पूजा पहले की जाती है, इसके बाद हम चलते हैं द्वारिका की शरण में, गोमती क्रीक ने लोकेटेड द्वारिका का मंदिर दोस्तों, जगत मंदिर या त्रिलोक सुन्दर भी कहा जाता है, माना जाता है कि ये मंदिर ओरिजनली Lord Krishna के ग्रेट ग्रैंटसन वजरिनब ने पच्चिस सो साल पहले बनवाया था, ये ग्लोरियस स्ट्रक्चर अरेबिय से उभरता हुआ नजर आता है, इसका एक्स्कुसिटली कार्व शिखर और 52 यार्ड लंबे कपड़े से बनाया हुआ फ्लाग करीब 10 किलोमेटर दूर से दिखाई देता है, गोमती नदी के किनारे इस टैंपल का ग्रेंडियोर 56 सीधियों के कारण इन्हांस होता नजर आता है, यह मंदिर सॉफ्ट लाइम स्टोन से बनाया गया है और सैंक्टम, वेस्टी ब्लू और एक रेक्टेंगुलर हॉल और पोर्चस के कारण अदभुत नजर आता है, यहाँ पिल्ग्रिम्स स्वर्ख द्वार से एंटर और मोक्ष द्वार से एक्जिट करते नजर आ सकते ह है, द्वारकादीश मंदिर का लोवर पार्ट 16th century में बनाया गया था और कई क्लस्टर्स हैं जिनमें छोटे टावर्स हैं उन्हें 19th century में बनाया गया था, टैंपल्स का मुख हिस्सा 5 मंजिला है जो 100 feet तक की height टच करता है, इसके exterior में exclusive cravings हैं जो multi-layered mythic intensity और extraordinary continuity दिखाती है इन contrast, interior simplicity का epitome नजर आता है, interior में केवल द्वारकादीश के idol के आसपास ornamentation दिखता है, इस मंदिर को मक्षापुरी यानि liberation या salvation का इलाका माना जाता है, ये मंदिर में ली द्वारकादीश कहलाता है, इसका मतलब है Lord of Dwarka, दोस्तो Lord Krishna का दूसरा नाम द्वारकादीश है और इन का मंदिर प्रमाइस के बीच में है, ये Lord Vishnu का चतर भुजरूप यानि त्रविक रामा की मूर्ती है, हलाकि मंदिर में Lord Baldew भी एक डीटी है, बल्देव वास्तव में कृष्ण के बड़े भाई हैं, जोने बलराम भी कहा जाता है, मुख डीटी के लेफ्ट की तरफ प् आता की मूर्तिया भी है, यहां रादिका जी, जम्वु वाटे जी, सत्व भामजी और लक्ष्मी जी भी विराजमान है, यहां जनमास्ट मी बेहद महत्वपून माना जाता है, और गर्बा और रास लिलाओं के साथ मनाया जाता है, दोस्तो लास्ली हम पहाड़ों की गोद में मौझूद बदरीनाथ चलते हैं, वीडियो के एंड होने पर आपको चारो धामों के बारे में बेसिक बातें मालूम होने के लिए लौड बदरीनाथ की चर्चा जरूरी है, तोस्तो चार धाम में शामिल बदरीनाथ उत्राखन में लोकेटेड है, एंशिंट बिलीव के मताबिक ये बताया जाता है कि यहां बदरी फ्री के नीचे लौड विश्नु ने हजार साल मेरिटेशन यानि तपस्या की थी, ताकि मानवता का उध्धार हो सके और तभी से ये लोकेशन सेक्रेड मानी जाती है, यहां उसके बाद लौड बदरीनाथ का मेरिटेशन के पो लौड विश्नु का ये मंदिर नर नरायन टेंपल के बीचों बीच है, इसके तीन सेक्रेड सेक्शन्स हैं, गरभा ग्रह, सभा मंडप और दर्शन मंडप, बदरीनाथ टेंपल के अलावा लोगों को फैसनेटिंग तरह से कैप्चर करने के लिए यहां तप्त कुंड, सू लौड बदरीनाथ की माता को इस दौरान वर्शिप किया जाता है, कहा जाता है कि उन्होंने अर्ट पर रहने वाले प्राणियों के वेलफेर के लिए गंगा को 12 चैनल में डिवाइड किया था, और जहां से गंगा फ्लो हुई उसे बदरीनाथ कहते हैं, क्योंकि यह उत्र जोती हमेशा प्रजुलित रहती है, और जब मंदर क्लोज किया जाता है, तो जोती में 6 महिनों तक जल सकने की शमता बनाया रखते हुए घी भरा जाता है, मंदर क्लोज होते वक्ट भगवान बदरीनाथ की इमिच को नोशनली यानि किवल मानता में नर्सिम्हा टेंपल ज ट्रांसफर किया जाता है, जो बदरीनाथ मंदर से 64 किलो मेटर दूर है, इसे अप्रेल में के बीच अक्षयत्रितिया पर पुनाह खोला जाता है, तो दोस्तों ये थी कहानी चार धाम की, कैसा लगा आपको ये वीडियो, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईएगा, आज क